दायोड सहन करीशके तेटला महतम रीवर्स वल्टेड ने एक नामति ओडख्वा माँ आवे छे तो उती पहला आपने दायोड नी रचना जोई लेए दायोड ए बे सेमी कंडिक्टिंग मट्रियल पी अने एन प्रकारना बे सेमी कंडिक्टिंग मट्रियल नी एक कंबिनेशन वारी रचना छे जैनी अंदर एक पी टाइप नो मट्रियल होई छे आने बीजु एक n टाइप नों मट्रेल होए छे अप P अने n टाइप ना जे मट्रेल छे एने जोडी ने जंक्सन पोईट बने छे अने जंक्सन पोईट केवा मां आवे छे एवीज रीते टे यारे अप P ये लेएर छे एमाथी एक छेड़ो काड़ी ने बाहर राखवा मावे छे एनो एनो एनोर केवा मावे छे एनोर अटलेके प्लस एवीज रिते एन टाइप छे एमाट्रियल माथी एक टर्मिनल बाहर काड़वा मावे छे एनोर केथोड केवा मावे छे एनोर केथोड केवा मावे छे एनोर पोजेटिव छेडा साथे पेट्रीनों पोजेटिव छेडों जुडवामावेची अन्ने नेगेटिव छेडा साथे पेट्रीनों नेगेटिव छेडों जुडवामावेची तो आ प्रकारना ये रजना बनेची जैने क्यावामा आवेची फोर्वर्ड बायस फोर्वर्ड ब प्रकार ना जे बायस से एने रिवर्स बायस के वामा आवेची अवे त्यारे टायोड ने फॉर्वर्ड बायस करवामा आवेची त्यारे एनु पी अने एन जंग्सन छे एकदम ओचो अवरोधा पेची जेना परिणामे करंट नू भहन थाईची एविज रिते जारे प्रकार नी जारे रचनाने एसी सप्लाय आपकामा आवेची त्यारे एसी ना पोजेटिव हाफ साइकल नेगेटिव आप साइकल दरीवन तायोड पोजेटिव हाफ साइकल दरिम्यान कंड़क करें ची अने ए आउटपूट आपे ची नेगेटिव हाफ साइकल दरिम्यान कंड़क करतो ना थी करने के वक्ते रिवस बायस ताही ची वड़ी पाचु पोजेटिव हाफ साइकल दरिम्यान तायोड कंड़क करें ची ने इक्टिफाइर सरक्रिट तरेके तायोड स्व्यापक मात्रा में उप्योग हाई छे आज रिवर्च भायास थे एंप उलटा मरता वोल्टेज चे यह तले कि एना जे पी तर्मिनल थे एन नेगेटिव व्याटरी नो टर्मिनल मलें चे अने आण ई जे टर्मिनल थे एने व्या केवामा आवे छे, जैमके 1N4001 प्रकार्ना जे डायोड छे, यह एंडू, पिक इन वर्टेज चे 50 वल्टेज छे, ए विज़्री तरह 1N4007 जे डायोड छे, यह एंडू, पिक इन वर्टेज चे 1000 वल्टेज छे एटले आयां महत्तम रिवर्स वल्टेज जहान करवानी जे एनी सट्ती छे त्वातो एनी कैपेसिटी छे एने पिक इनवर्स वल्टेज केहवा मा आवे छे प्रस्ट नंबर 2 सिलिकोन डायोड माटे बेरियर पोटेंचन नू मुल्य सुँँचे जारे पी एन जंक्षन डायोड मा आवी रिते बे अलग अलग प्रकारना मट्रियल लेयर नू जंक्षन भने छे त्यारे पी प्रकारना मट्रियल माथी होल्स चे ए जंक्षन पासे एकठा थाई छे एवी जरी ते एन प्रकारना मट्रियल माथी पान अमुक इलोक्ट्रोन चे ए जंक्षन पासे एकठा थाई छे जेना परिना में जंक्षन उपर छे ए एक प्रकार नो अवरोध उत्पन थाई छे आ अवरोधने कारणें जंक्सन उपर सुक्समा वाल्टेज उदपन थाए छे आ सुक्समा वाल्टेज छे एने क्यावा मा आवे छे बेरियर पोटेंचिल इतले के जो बेरियर पोटेंचिल जेतला वाल्टेज छे ए पी एन जंक्सन ने आपामा आवे तो पी एन जंक्सन छे ए वहाग तरीके नो कारिय करे छे पी एन जंक्सन मां बे प्रकारना डायोड नो उप्योग ठाई छे एक डायोड जे जर्मेनियम प्रकारनों छे जमा जर्मेनियम धातो नो उप्योग ठाई छे ए वी रिते विजो जे डायोड छे एमा सिलीकॉन अर्धवाक उपियोग थाही चे जर्मनियम डाइवड माटे आ बेरियर फोटेंचल नुग जो जे मूल्य छे तो आपनों एनो उत्तर छे 0. start voltage प्रस्टा नंबर 3 निचे आप्पामा आवेलो symbol कई device नो छे निचे आहिया जे symbol आइपेलो छे आज जिनर डायोड नो symbol आप्पामा आवेलो छे जिनर डायोड नो अहिया आगर symbol आप्पामा आवेलो छे कारण के डायोड नो जे symbol छे आप्रक प्रकार नो होई छे जैना बन्ने माथी एक एक लीड जे छे ये बार काडेली होई छे आ प्रकार नो जे सिंबोल छे तायक नो छे LED नो सिंबोल छे आ प्रकार नो थाई छे ज्यानी अंदर थी light उच्सर जित्थती होवा थी light ना आई वी रीते रेज बार निकरता हो ए दर्शाविलू होई छे अने अहीं जी आई पेलो छे जीनट डायोड नो सिम्बोल छे जारे सेकंडरी मा अथवात आउटपूट मा अचड वल्टेद नी कॉंस्टन्ट वल्टेद नी जरुया थो जीनट डायोड नो उप्योग थाई छे रेक्टिफ एटले के खास प्रकार नो इनु जंक्षन ट्रांजिस्टर चे एन उप्योग थाई छे प्रस्ट नंबर पाच सिलिकोन सेमी कंड़क्टर डायोड माटे नो ओर क्यों छे अहीं आगर 1N4007 छे एस सिलिकोन सेमी कंड़क्टर डायोड नो सिम्बोल सिम्बोल छे यानी अंदर 1N छे एं जंक्षन नी सिंख्या बतावे छे क्या अनी अंदर एक जंक्षन होई छे जयम कै आपने जो यू के PN जंक्षन डायोड ने अंदर 1PN 1N प्रकार नों मत्यल होई छे एतला अनी बचे एक जंक्षन होई छे एतला माटे एनन 1N4007 1N एओ नंबर आपपा माई विल ये विजरी ते जो 2N ट्रांजिस्टर ने अंदर बे जंक्षन होई छे एटला माते हैं आगा 2N3055 छे ट्रांजिस्टर नो नमबर छे खास प्रकार ने जो पावर ट्रांजिस्टर छे एना माते नू आ कोडिंग आपपामा आवेलो छे BT126 अथवा BT136 छे ए ट्रायक माते नू कोडिंग आपपामा आवेलो छे ज्यारे OA79 छे ए जर्मेनियम टायोड छे एना माते नू कोडिंग आपपामा आवेलो छे अगाव ज्यारे कोडिंग आपपानी जूनी पद्धत इमा सेमिकंडक्टर डिवाइस माते O सिंबोल वापरमा आव होता ओ ओन नू मतलब जाएचे के कोई पनपरकरन नों सेमिकंडिक्टिंग डिवाईस अने A जे चे ए जर्मेनियम माते वापरमा आवे चे सिलिक्टर daw बाद करवाम आविले छेटले सी ओप्सन छे ताच ओप्सन छे प्रस्ट नाबर छ प्रकास नी तीवरता माप्पा माटे क्या अवरोधनों उप्योग थाए छे अहीं आगड वीडियार एंटीसी पीटीसी अने एलडियार एवा चार प्रकार ना फूल रेजिस्टन्स सौथी पेला अपने वीडियार जोई है तो एनो आखु नाम थाए छे वल्टेज डिपेंडेंट रेजिस्टर तिद्दू एनो नाम जेवो छे के वल्टेज उपर आधारित एनो मुल्य छे एने आप्पामा आवता वल्टेज उपर आधारित होए छे जारे एने और एनो जे रेजिस्टन्स छे ए नौन लिनियरली घडतो जाए छे उधार अंतरी के कोई एक वीडियार आई पेलो छे सपोज के एने आपने दस वल्टेज आपई छे जारे एनो रेजिस्टन्स छे ए 100 ओम छे अवे एवी जी रिते जो 10 वल्टेज ना आपने वल्टेज म रिजिस्टन्स ये वेल्टेज में 5 वध्वात प्रकार ना सर्क्रेट ब्रेकर ने अंदर आर्क क्वेंचिंग डिवाइस मा विडियार नो उपयोग थाई छे इविजरी ते ओबर वल्केज़ प्रोटेक्शन सर्किट मा विडियार नो उपयोग थाई छे जे स्टेबिलाजेशन सर्किट चे एणि अंदर पन आ प्रकार ना विडियार नो उपयोग थाई छे अब बीजो जे रेजिस्टन्स आपेलो छे एंटी सी एनो नाम पूरू नाम छे नेगेटिव टेम्प्रेचर को ओफिसियंट इतले के नेगेटिव करेक्टिरिस्टिक धराव छे जैम जैम एनो टेम्प्रेचर वद्धतु जाए छे ऐ एम एनो रेजिस्टंस जे घटतो जाए चे उदारन तरीके आपने लेवु होए तो इवु कई सेके के सफोस्ट के कोई एक एन टी सी छे एनू टेम्प्रेचर छे ए रूम टेम्प्रेचर एटले के 20ज़िश्ट्डी सेंटिग्रेड टेम्प्रेचर समझ ए अपने तो 20 दिग्री वदारी ने कूल टेंपरेचर 30 डीग्री करिये यह एनो रेजिस्टंस छे ए 400 ओम जेटलो ठाई छे अन एवीज रिते जो आपने वीजा दस डीग्री सेंटिग्रेट ताप मान वदारी एटले के 40 करिये तो एनो रेजिस्टंस से 150 जेटलो अंदा जे थही जैए परन्तु 20-10 डिग्री जरे टेंपरेचर आपने वदार वी ची त्यार येनो रेजिस्टन्स लगबग लगबग अडिसो ओहुम जेटलो घटी ग्यों ये आप रकारना जे टेंपरेचर उपर आधारीच जे रेजिस्टन्स अन्नेमा केरेक्टरिस्टिक येनी नॉन नेगेटीव टेंपरेचर कोफिक्शन्स ले जेम जेम टेंपरेचर वद्तू जाइए एमेंनो रेजिस्टन्स भडतो जाइए अप्रकारना जे NTC ची येनी ताधारान भासामा थर्मिश्टर पन क्यावांा आवे ची येनु भीजु नाम थर्मिश्टर ची आप्रकारनी जे सर्मिस्टर से ए खास कोई पर्टिकुलर टेंपरेचर उपर स्विचिंग डिवाइस तरीके नो कारिय करेचे एविज रिते पर्नेंच से ओवन से एवा हाई टेंपरेचर वाड़ा डिवाइस नी अंदर टेंपरेचर मेजरमेंट माटे पन त्यानों उप्योग चाहे चे प्टिशी चे एना करता उल्टी करेक्टरिस्टिक छे एक पोजेटीव पोजेटीव टेंपरेचर को ओफिसियंट अटलेके जैम जैम टेंपरेचर वद्दतु जाए छे एम एम एनो रेजिस्टन्स ए ए वद्दतो जाए छे उपर नी रिते उदारन तरीके आपने तो आपणे एम आपात के 10डिगरी टेंपरेचर वद ऐतलेके 30डिगरी टेंपरेचर करिये दस तक तर और करीए ची सब्सकर करेंडिया पान जे रीजिस्टन्स मां तो वद्दतो जे ए नोन लिनियरली ची और रेखिक रिते जे वद्दतो जे वद्दतार वद्दे छे एने केवामा आवे छे पोजेटिव टेंपरेचर को ओफिस्यंस प्रकार ना रेजिस्टन्स अने चोथा प्रकार नो जे अवरोज छे एनो अर्थ थाया छे LDR अटले के लाइट डिपेंडिंग अवे उपर ना चे थे तराने तरन रिजिस्टर हतार यह मा बोल्टेज अने ताप aquesta अधारी तकाए प्रकास पड़ेची त्याँ यह से आड़ो रिजिस्टन्स थे तिंग उप्योग छे ए प्रकास नी तीवरता मापपा माटे करवा माँ आवे चे आपना उत्तर छे LDR प्रस्टना नंबर स्टाट हाफ वेव रेक्टिफायर, फूल वेव रेक्टिफायर अन्ने ब्रीज रेक्टिफायर माँ अनुक्रमे केटला डायोड होई छे हाफ वेव रेक्टिफायर नी अन्दर आ प्रकारे मात्र एककच डायोड नो उप्योग थाई छे एनी सर्कीट से ए आ प्रकार नी वोई छे एटला माटे एमा एककच डायोड नो उप्योग थाई छे सिकτελ Și C या भी यह स्रख्राइब ड करण ये रिक्टिफाइयर चेक स्रक्राइब ऐन्दर स्रक्राइब १ से आज प्रम रेक्टिफाइर ने हैने भी ये स्रक्राइब ये बड़ी प्रवेब तरंक वोप्न आवेज प्रम निक्ति कि आव़ कूल चार डायोड नो उप्योग करवां मा आवे छे अचार डायोड मा जे आ समान छेड़ाँ छे एणिवचे AC आपपह मा आवे छे णीवच माथी DC अउटपूर्ट लेवां मा आवे छे AC इंपूर्ट छे अना ब्रीज रेक्टिफ हैर नी अंदर चार डायोड ना उप्योग थाई चे आई एक डायोड चे बे डायोड चे अनुक्रम एक बे चार यह आपनों साचो उतर चे एक कि अन्य चार अहीं आगर चार ओप्सन छे एक बे चार प्रस्टन नमबर आठ आप वेव रेक्टिफायर ना इन्पूट वल्टेज 24 वल्ट छे तो तेना आउटपूट डीसी वल्टेज केटला वल्टेज यह से अहीं आगर एक हाफ वेव रेक्टिफायर नी सर्कीट आप पामाविली छे आप वेव रेक्टिफायर नी अंदर वी आउटपूट छे डीसी आउटपूट छे एनों सुत्र छे 0.300 डार एने गोणिया वी टिक वेल्यू परन्तु अहीं आपने जो यह ची के जे इनपूट वल्टेज छे ए 24 वल्ट एसी आउट पेला छे यहने प्रेक्टिकली जे वल्टेज नों मेजरमेंट होई छे ए आरेमेस मूलिया होई छे इतला माटे अहीं आगर आपने 0.300 डार एने गोणिया आवी पीक का पेलू छे एने आपने वी आरेमेस मा फेरवू पड़ छे एतले के 0.707 आउस उत्र लखू पड़ छे अवे अहीं आगर आपने 0.300 डार एने गोणिया तो आवीस करशू तो एनो जवाब छे लगबग 10 पॉइंट आठ जेटलो आव से 10.8 एटले के 10.8 छे एतला वोल्टेज आपने डीसी वोल्टेज मढशे प्रस्ट नामबर 9 आप वे रेक्टिफायर मा वपराला डायर नू रेटिंग केटलू होई छे यहां आपने हाफ्वे रेक्टिफायर नी सर्किट जोई ची एम आपन करन्ट छे कानके करन्ट ने पसार थवानों मात्र एक जरस्तो छे जेटलो करन्ट छे ए लोड माथी पसार थाई छे एटलो ज करन्ट छे ए डायोड माथी पसार थाई छे एटला माते डायोड नू रेटिंग छे ए लोड करन्ट जेटलू होवू जोई यहां आगर लोड कर अर्दू, खोटू चे लोड करंट नो बमनू, एपन कोटू चे ने लोड करंट नो चार गणू, एपन कोटू चे, प्रस्टन नमबर 10, जो ट्रांस्पोर मनना सेकंडरी वल्टेज 24-0-24 होई, तो आ ट्रांस्पोर मनना उपियोग द्वारा तैयार करवामा अवेल फूल वे रेक्टिफायर मां, आउट्पूट जे डीसी छे, आउट्पूट डीसी, एनू सुत्र थाई छे 0.9, एने गुणिया वी, शेकंडरी ना आर्यमेस, शेकंडरी ना जे आर्यमेस वल्टेज छे, एटलू एनू मुल्य थाई छे 0.9 ती गुणवाई थी, अब आहीं आगर 0. 0.9 एने गुणिया शेकंडरी ना जे आर्यमेस वल्टेज छे, एटला माटे 24 नवा वस्षो ने सोड, एटले के 21.6 वल्टेज छे, एटला आउट्पूट डीसी वल्टेज आपनने मर से, आपना ओप्शन नी अंदर 21.6 वल्टेज छे, ए आपना ताच उत्तर छे, प्रस् लोड नो रेजिस्टंस जो 10 ओम होए, तो डायोड नो करंट रेटिंग केटलो होई छे, अई आगर एक फूल वेव सर्कीट आपपामा आवेली छे, फूल वेव सर्कीट नी अंदर, तो उती पहला तो आपने एम केदू चेक नीचे नी आकुरुते में दल साइल लोड नो रेजिस्टंस जो 10 ओम होए, अबे 10 ओम लोड नो रेजिस्टंस से एतला माटे आपने जो लोड करंट शोधो होई तो लोड करंट एटले I, DC बराबर VDC एना छेद मां रेजिस्टंस केटलो लोड छे ए, अबे VDC नो मुल्य केटलो ताइचे, आपने आगर नाज 10 मां ट्रांस्पोर्मार होए, तो 21.6 छे, ए VDC नो मुल्य थाए, अबे अगर लोड रेजिस्टंस है पेलो छे 10, एतले के 2.6 छे, 2.6 एमपियर छे, ए लोड करंट छे, IDC परंतु लोड नो, लोड नो IDC करंट, 2.6 एमपियर छे, अबे आपने ए एक बात अहीं इंट्रेस्टि वाबत छे, ए ध्यानमा लेवी जोई है के, फूल वेव रेक्टिफायर नी अंदर, आज ये बे डायोड छे, ए AC सरकिट नी मात्र हाफ साइकल दर्म्यान ते ए ओपरेट थाए छे, पीजी हाफ साइकल दर्म्यान छे, ए वड़ी आ डायोड ओपरेट थाए छे, एटले के, आज ये लोड करन छे, बे पॉइंट सोड एंपियर ये बे डायोड वचे से रखाए छे, एटले के, फ्यां चाही जाए छे, फ्यां चाही जाए छे, फ्यां चाही जाए छे, फ्यां डायोड वचे व्यां चाही जाए छे, एटला माते, एक डायोड नो जे रेटिंग छे, लोड करंट ना अड़धा जेटलू होगु जोई है यहां अगर लोड करंट छे यह 2.6 A छे यह भाग्या आपने 2 A करिये तो बसो शोड़ ना अड़धा छे 1.08 A जेटलो था एटले के डायोड नू रेटिंग छे कि 1.08 A जेटलो होगु जोई है यहां अगर C ओप्षन छे 1.08 अपनों साच ओप्षन छे हैं प्रस्टन नंबर बार आकरुते मा दर्सायल ट्रांस्पोर्मर नू रेटिंग बसो 40 V, 24 V छे यहां प्राइमरी मा यहने बसो 40 V वल्टेज आपामावे छे ट्रांस्पोर्मर आपन ब्रीज रेक्टिफायर आपामावे लो छे जमाँ चार्ड डायोड नो उप्योप फैसी वो ब्रीज रेक्टिफायर आपामावे लो छे ब्रीज रेक्टिफायर मा पन जो VTC आउट्पूट नों सुत्र छे 0.9 एने गोणिया वी शेकंडरिना पन आर्मस अवे अहां आगर 0.9 एने गोणिया 24 वोल्टेज आई पेला छे सेकंडरिना चे वोल्टेज छे 24 आई पेला छे एतला माटे 29 216 एतले के 21.6 वोल्टेज छे ए आपनने सेकंडरिना आउट्पूट मा अमर से 21.6 वोल्टेज छे ए यहां साचो ओप्शन छे प्रस्टन तेर एक ब्रीज रेक्टिफायर नी पेलल मा जोडेल लोड नो करंट 4 एमपियर होए तो तेना प्रत्यक डायोड नी करंट केपिसिटी केटली दसे जो डायोड नी करंट केपिसिटी माटे बे पॉइंट याद राखवाना छे एक हाफ वेव रेक्टिफायर होए तो हाफ वेव रेक्टिफायर मा करंट केपिसिटी छे करंट केपिसिटी के लोड करंट जेटली राखवी जोए ती जो फूल वेव रेक्टिफायर होए अत् अर्धि जिटली राखवी जोए जिटलों लोड करण्ट आवे छे करंड के बे डाइवड माथी पसार तोसे इहीं फूल वेव, रेक्टिफायर नी अंदर ब्रीज रेक्टिफायर नी अंदर जे बे डाइवड छे तो पचि डायोड ने कैपेसिटी छे के 2 amp Kn जेटली होवी जो ये एटले के बे एम्पेर छे ये आपणाम ताचो आंसर छे अहीं आगड़ बी मा बे एम्पेर एपेलो छे ए ताचो आंसर छे प्रस्टन नंबर चाओद आकरुते मा दर्सायल ट्रांसपर बनना सेकंडरी वोल्टेज 24 वोल्ट होए तो उप्योग मा द्रा अवर डाइओड ना मिनीमं पी आइवी रेटिंग शोधो पिक इन्वर्स वोल्टेज रेटिंग एनू केटलू है ऊसे चो दो जो अवे द्रायोडनो जêt पिक इन्वर्स वोल्टेज रेटिंग छे एक्चूल मा फी, जेटला वोल्टेज डायोड ने अडिकation के पिक चे आरे एना जे बन्ने टर्मिनल ऊपर चे आ बन्ने टर्मिनल ऊपर फिक जेटला वाल्टेज चे अस्तित्व धरावता वाई चे एटले फिक वेल्यू शोध्वी होई तो आपड़े वी आरेमेस एना छेद माँ 0.707 आ सुत्रनों उप्यों करो जोई अवे वी आरेमेस आप पन्ने आपिलू चे चोईश अवे एना चेद माँ आपड़े 0.707 लकीशू अने साधू रूप आपशू तो ये लगबग 34 वाल्ट जेटलू थसे एटले के आ कंडिशन माजो डावेड वापर वो होई तो एनू पी आइवी रेटिंग छे ए 4 वाल्ट जेटलू होवू ज जोई अहांग डी ओप्शन चे ए साच ओप्शन चे प्रस्ट नंबर पंदर फूल वेव रेक्टिफायर नी इन्पूट रिपल फ्रिक्वंसी केटली होई चे अपने जानिये ची के रेक्टिफायर चे एमा डायोड चे ए माथी पोजिटिव हाफ साइकल पसार थाई चे न एकले के रिपल फ्रिक्वंसी चे सफोज के आर इतनू आपने एसी वेव फॉर्म जो आप प्वाइपू होई तो डायोड ना आउट पूट माँ चे ए आ पोजिटिव चे एक डायोड कंड़क करे चे एटले माडए चे आ नेगेटिव चे ए बिजो डायोड कंड़क करे च टबल फ्रिक्वन्सिय यह आसा. छे प्रस्ट नमर सोर नीचे ना पई कि कयो एक्टिव कमपोनेंट छे जो में एक्टिव कमपोनेंट अने पेसिव कमपोनेंट वीशे नीचो बाद करवी होए तो जे कमपोनेंट छे एक किर्चो ओम जेवा नियम अनु पालन करता होई छे एवा कमपोनेंट ने पेसिव कमप अक्टिव कंपोनेंट चे वाम आवे चे तमाम प्रकार ना इलोक्टोनिक्स डिवाइस चे इलोक्टोनिक्स डिवाइस ए एक्टिव कंपोनेंट चे अने जेम के रेजिस्टर चे कोईल चे इंडक्टर तेमाज केपेसिटर तमाम प्रकार ने कोईल अने केपेसिटर चे ए मु तु याद राखवानी चे आमा डायोड, ट्रांजिस्टर, LED तमाम प्रकार नी जे इलोक्रोनिक्स डिवाइस चे एनो समावेश थाई चे अहीं आपने आपलो चे के निचेना पेकी कई एक्टिव कंपोनेंट चे तो आपलो चे रेजिस्टर एटले पेसिव चे आजे आपलो चे एंडक्टर एटला माटे पेसिव चे आपलो चे केपेसिटर एटला माटे पेसिव चे अहीं आगर जे आट ट्रांजिस्टर आपलो चे एक्टिव कंपोनेंट चे एटले के आपना आंसर थाई चे ट्रांजिस्टर प्रस्टन नाबर सत्तर निचे ना पाईकी कईयो 好像 component चें चैर्ण आइक च्राइक डाय कोर्द साथ Post दीक्र आइक चैर्ण आइक। आपने याद राखवाना चे एटला माटे याँ प्रस्टन उतर डी थाई चे प्रस्टन नामबर डर SCR मां सेमिकंडक्टर लेयर केटला वह चे जो SCR चे A, P, N, P, N एवा चार प्रकारना लेयर साथे जोडान थाई अने सेमिकंडक्टर डिवाइस बने चे एटला माटे SCR मां सेमिकंडक्टर लेयर पुछा होए तो 4 चे हवे जो आपने टर्मिनल पुछा होए तो टर्मिनल से एना ए त्रन टर्मिनल होई चे अपने पुछी योगतले आँपने टर्मिनल पुछेला होई तो ie व्य रीति स्सक्र 챔र सुप्सीनिमोट आ पूझे ृँच्वामा आव yard तर्मिनल पूछ joteln फूचेल्गतले और अपने तर्मिनल स्सक्रें इल誉 अपने टर्मिनल पुछला होई पुच्छा वोई तो एना त्रान जंक्षन छे पाजुमा एनो जे आई नो सिम्बोल दर्शामा आएलो छे एनो और केथोड अने गेट प्रस्ट ना उत्तर थाए छे चार एना लेयर होई छे प्रस्ट नामबर ओगनीश SCR ने ओप स्टेट थी ओन स्टेप मा लावा माटे कयो करण्ट जरूरी छे ए जे करण्ट छे एनो लेचिंग करण्ट क्यवा मावे छे त्यारे SCR बंद होई छे अने फरीवकत तेने चालू करवान होई छे एथो तेने फायर करवान होई छे त्यारे जे करण्ट नो मुल्य चेक्पडुर्णुर्ण जे टेक्णिकल टर्म्म चे लेचिंग करंट थे थिक यह प्षल नो कंट्रोल डर्मिनल कहें प्रकारे कल या अगर आज यह नो आज आज अज चे आज नो के थोर चे आज आज यह इसे यह जो गेटाइपका यह पलो थे यह जार सी आर ने कैथोर SCR छे एने ON एह अमुक voltage सुधी SCR ON थतो नती परनतु जो get current चे get current आए अए गेट करंट सून्य हो ए to work vultiz to the SCR on थतो नatी इटले के fire थतो नatी हवे मानिलो के gin nad current चे ए सून्य मांती थोड़ो Stop current वधरवांमा आवे तो ओच्या व्टेज थी SCR fire थीयच चेटले के conduct थीयचे आजरी जो can do Creek जिरी तो recycle, st explain에 rb पहला करता पन ओच्छा वोल्टेज फायर थीजे चेटले सेर फायर थवानों आधार चे येना गेट करन्ट उपर चे एटला माटे सेर नो कंट्रोल टर्मिनल चे ए गेट चे आई अगर गेट ए साचो चे के थोड एनोर अने बेज ए कोटा अंसर चे प्रस्टा नामर एक वी SCR नम उप्योग क्यों चे मोटर नी स्पीड कंट्रोल सरकीट माटे SCR व्यापक मात्रामा उप्योग करवामा अवे चेगो आपने गिदू के एम्प्लिफायर चे ए ट्रांजिस्टर चे एना माटे रांजिस्टर उप्योगी चे उस्सिलेटर चे एना माटे चे युजी ट मां आवे चे प्रस्टन नंबर त्रेवि considerably transistor मा केटला terminals होई छे transistor मा kuper 3 terminal होई छे अहिया आगर transistor नी रचनाधर्शह मा आवे लिए चे बे प्रकारन transistor आवे चे PMP transistor अन्न था already PNP transistor घए ये रचनाधर्शह मा आवे चे एनो 1 grh collector से 8Rob 1 Venom a 8 Venom a recreation childKIら A onあ फे छे troMo This gentleman छे ए अंदरनी साइड मां जतो हो ए तो ए जे ट्रांजिस्टर छे ए पी औ कि प्रकार्न सफूर, यदो लिप वीकरता गी आक फानी पंद्र अले प्रकार्न प्रमिनमस लिद आज घ्री नेन या परनी Прploys यह वय आपने ऐसे राख केरे खिले प्रमिनल थेवलो है बाब्त थे आहीं आपनेश क्लीयर थाही चही ऊस्ट्रा नंबर 24 कंफीग्रेशन मां करंट एंप्लिफिकेशन फेक्टर क्यो हो जह करंट एंप्लिफिकेशन फेक्टर baDS आफ़ा चेयर ट्रांजिस्टर आउट्पूट करंट छे औने इन्पूट करंट छे एना गुणत्तर ने क्यावामा आवे छे करंट एमप्लिफिकेशन फेक्टर पॉमन बेज माटे छे एना एमिटर मा थतो IE, एमिटर करंट मा थतो फेरफार अने एना कलेक्टर करंट मा थतो फेरफार IC, आ ब्ये वचे नो जे गुणोतर छे अने केवा मा आवे छे, करंट एम्प्लिफिकेशन फेक्टर अने एने जनरली आलफा द्वारा दर्शावा मा आवे छे अने आगड आपर ओप्सन आपेलो छे, आलफा ताचो ओप्सन छे प्रस्ट नाबर 25, युजिटी ना टर्मिनल नू नाम सुम होई छे युजिटी मा कूल त्रान टर्मिनल होई छे, एना एक टर्मिनल नू नाम होई छे बेज 1, बिजा टर्मिनल नू नाम होई छे बेज 2, अने त्रिजा टर्मिनल नू नाम छे एक स्केमेटिक रचना आपाम आविली छे जमान बेज 1 छे एटले के B1, बेज 2 छे एटले के B2 अने A2 जरीते A मीटर आपेलो छे आया गड़ एनो A3 जो टर्मिनल छे प्रस्टन नमबर 26, फिक्स्ट वल्टेज रेगुलेटर IC मा केटला टर्मिनल होई छे? प्रस्टन प्रस्टन आपाम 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 लेखेलो चे येनो आउट्पूट चेडो चे अने common चेडो चे इन्पूट औने आउट्पूट बन्ने जोडे चे आउट्पूट चे अनी आउट्पूट चे प्रश्णा नंबर सत्याइश दिस्क्रेट सर्कीट नी सर्कामनी मा IC एटले के इंटेग्रेटर सर्कीट नी साइज केटली होचे जो डिस्क्रेट सर्कीट नी अंदर तुटा चवा अने स्वतंत्र दिवाइस चे ए वापरवामा आवती होई चे यहांनी साइज चे ए आईसी नी साइज करता गणी मोटी वह चेहीं आईसी नी साइज पूछे ली चे एटले के स्मॉल साइज आपपामा आवे चे प्रस्टन नाबर 28 8305 आईसी नो उप्योग सुँँ चे 8305 आईसी चे ए वोल्टेज रेग्योलेटर माटे नी आईसी चे जेना आउट्पुट नी अंदर कॉंस्टन्ट पाँच वोल्टेज मरता रहे चे 830 चे ए एनी स्किरीज चे अने आचटना जे बे डीजिट आपेला होई चे जेना वोल्टेज आपेला होई चे जेमके 830 बार आप्पामा आविली चे प्रस्ट नामर 39 नीचे आपेल वोल्टेज रेग्योलेटर सर्किट माँ एक्स तरीके मार्क करेल कंपोनेंट नो नाम सुँ चे एक्स तरीके मार्क करेलो चे ए NPN प्रकार नो ट्रांजिस्टर छे करनके हमना जा अपड़े बाद करी के NPN प्रकार ना ट्रांजिस्टर मा जे एनो ए मिटर नो चेडो चे एमा जे एरो आपेलो होई चे बारनी साइड मा आपेलो चे 3 टर्मिनल डिवाइस आपका माय ली चे एतले काँ एक प्रकार नो टांजिस्टर चे 3 वप्षन चे एपड़ा माटे साचो चे Q3 DC पावर सपलाई मा हाई पावर पेशिव कम्पोनेंट क्यों कार्य करे चे हाई पावर कम्पोनेंट चे सब्सक्राइबust अंदर डायोड नो उप्यो करवा मा आवे चे अने एनो जे त्री जो टेज छे ए प्योर डीसी मेडवा माटे एटले के फिल्टर सर्किट वाड़ो एनो टेज होए चे एटला माटे यह आगड़ा आपन एपलो चेक डीसी पावर सप्लाई नो सेकंड स्टेज छे ए रेक्टि हमा वल्टेज माझे वदर हो थल्टतो यह दूर करवा माटे काई फिल्टर सर्किट छे एक सक्सम छे एटले के फिल्ट्रेशन करी यान्ये आपनने तुद्ध कोंस्टन्ट वल्टेज आपेची यानो नाम छे πाइफिल्टर फिल्टर नी अंदर सरुआत मां पन कैपेसीट इन्पूर्ट ने अंदर पन कैपेसिटर जोडेलू छे आउट्पूर्ट मा पन कैपेसिटर जोडेलू छे अने वच्चे छे ए इंडक्टर जोडेलू छे एटले आनो आकार छे पाई जेव थतो होवाती आने पाई फिल्टर केवा मावे छे अने जे वल्टेज मा थतो चार्चान